Hello everyone, you are welcome to class. In this class we are going to talk about the chapter Going Places. और जैसा कि आप लोगों को पता है, आ, हम लोग इसमें कैरेक्टर्स, स्टोरी की जो मेन इंसिडेंट्स हैं और वोकेबलरी, तीन चीज़ें आप लोगों को अपनी नोट डाउन करनी है नोटबुक में। सो गोइंग प्लेसेस चैप्टर का नाम है। एंड जैंसी कैरेक्टर के नाम देख लेते हैं पहले। जैंसी है, जियोफ है एंड सोफी है। ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं। डायरेक्ट भी आप लोगों को एक कैरेक्टर नीचे देखने को मिलेगा। सो, इनका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। जो जेंसी है तो फिर से आप देख लेते हैं कि हमें किस तरह से बनाना है। जेंसी किससे बिलोंग करती है? वो एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है। वो कैसी है? तो वो है आपकी सेंसिबल है, ठीक है, सेंसिबल है और साथ साथ में वो प्रैक्टिकल भी है। और उसके क्या नहीं है, हाई एम्बिशंस नहीं है। हाई एम्बिशंस का मतलब होता है, ये देख लीजिए, आपको अंडरलाइन करके बता देता हूँ, हाई एम्बिशंस। तो she does not have high ambitions, उसकी हाई एम्बिशंस नहीं है, तो उसके आगे आप क्रॉस कर लीजिए, ठीक है, पिक्चराइजेशन कर लीजिए। And she is aware of realities of life. किससे अवेयर है? रियलिटीज़ ऑफ लाइफ से वो अवेयर है। तो इतनी चीज़ें अगर आप लोगों को जेंसी के बारे में पता है तो आप इजीली इसे याद रख सकते हैं। She does not believe in fantasies, तो एक वर्ड आया है फैंटेसीज, ठीक है। तो अब आप, अब आपको क्या करना है, इतनी चीज़ें कम से कम आप लोगों को याद होनी चाहिए। जैसे फैंटेसीज हो गया आपका, मिडिल क्लास फैमिली हो गया, वो कैसी लड़की है, सेंसिबल है और प्रैक्टिकल है, हाई एम्बिशंस नहीं है उसके, ठीक है, फैंटेसीज में वो नहीं जीती है। अनलाइक सोफी, सोफी जो है वो फैंटेसीज में हाँ, जीती है। She already knew that she has to work in a biscuit factory after completing school. तो एक चीज़ और आप ऐड कर लीजिए यहाँ पे, बिस्किट फैक्ट्री। तो बिस्किट फैक्ट्री में, तो अब इतनी चीज़ें आपको जेंसी के बारे में ऑलरेडी याद हो गई होंगी। कौन कौन सी चीज़ें हैं? मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है, सेंसिबल और प्रैक्टिकल है, हाई एम्बिशंस उसके नहीं हैं, रियलिटीज़ ऑफ लाइफ के बारे में वो जानती है बहुत अच्छे से, उसे आ, उसने अपनी फैंटेसीज नहीं पाल रखी हैं, ओके, एंड वो बिस्किट फैक्ट्री में क्या करने वाली है, काम करने वाली है, वो ये बात जानती है। अब सेंटेंसेस अगर आप लोग देखोगे तो आप इजीली इन चीज़ों को जान जाओगे, अगर आपको इसे लिखना भी होगा। She belonged to a, belonged, belong means होता है संबंधित होना, तो वो किससे संबंधित है, एक मिडिल क्लास फैमिली से संबंधित है। She was a sensible and practical girl. तो हमें ये क्या है आपका, आ, मैंने कहा कि ये क्या है आपकी क्वालिटी है। तो क्वालिटी क्या है, she was a sensible and a practical girl. She did not have high ambitions in life as she was aware of realities of life. ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। She ऑलरेडी न्यू, तो हम बोल सकते हैं she ऑलरेडी को अगर हटा भी दें, she knew that she has to work. Has to means होता है करना पड़ता है, पड़ता है, पढ़ते, पढ़ना के सेंस में हम करते हैं, ठीक है, हैज़ टू, हैव टू। तो हमने कहा कि she has to वर्क मतलब उसको काम करना पड़ता आ, पड़ता है, या हम अगर यहाँ पे सेंस लें तो करना पड़ेगा आफ्टर कंप्लीटिंग स्कूल। कहाँ पे काम करना पड़ेगा? बिस्किट फैक्ट्री में। तो ये आपको याद हो गया होगा जेंसी के बारे में। अब बात करते हैं जियोफ के बारे में। Geoff was a soft spoken person. तो अब जियोफ के बारे में अगर हम बोलें तो जियोफ कैसा है? एक सॉफ्ट स्पोकन पर्सन है। And he prefer to live in reality. ये भी क्या करता है? रियलिटी में रहना पसंद करता है। And was very hard working. और कैसा है? हार्ड वर्किंग है, तुम लोगों जैसा नालायक नहीं है। तो जियोफ क्या है? आप लोगों का एक सॉफ्ट स्पोकन पर्सन है। और साथ ही एक वर्ड आया है यहाँ पे इंट्रोवर्ट। तो इंट्रोवर्ट क्या होता है? एक्सट्रोवर्ट का उल्टा। तो इंट्रोवर्ट एंड एक्सट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट क्या होता है? जो अ, अकेले में रहना पसंद करता है, ज़्यादा लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करता। एक्सट्रोवर्ट कौन होता है? जो अ, बाहर ज़्यादा जाता है या बाहर जिसे दोस्त बनाना ज़्यादा पसंद हो। तो आप लोग लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि आप किस तरह के इंसान हैं, इंट्रोवर्ट हैं, अकेले रहना पसंद करते हैं, या एक्सट्रोवर्ट हैं, एक्सट्रोवर्ट जो बाहर जाना पसंद करते हैं या ज़्यादा लोगों के साथ रहना पसंद करते हैं। Sophie was an outspoken and day dreamer. तो अब सोफी के बारे में देख लेते हैं। हमने जेंसी के बारे में देखा, अब सोफी के बारे में हमने देखा कि वो क्या है, एक आउटस्पोकन है, मतलब जो उसके मन में आता है उसे वो बाहर बोल लेती है। डे ड्रीमर है, दिन में सपने देखने वाली है। She had various dreams and fantasies. उसके बहुत ज़्यादा क्या है, ड्रीम्स है, उसके सपने हैं, फैंटेसीज हैं। She refuse, refuse means होता है मना करना। She refuse to accept the reality of life. और देखिए जैंसी क्या कर रही थी, रियलिटी ऑफ लाइफ को उसने क्या किया था, एक्सेप्ट कर लिया था, लेकिन इसने रिफ्यूज़ कर लिया, मना कर दिया, डिनाई कर दिया कि वो रियलिटीज़ ऑफ लाइफ को एक्सेप्ट नहीं करेगी। Belonging to a middle class family, ये भी क्या है, आ, किससे बिलोंग करती है, मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है। Her fantasies were very far away from her reach. और क्योंकि वो मिडिल क्लास फैमिली से है और उसकी फैंटेसीज कुछ ज़्यादा बड़ी हैं, तो क्या है, उसकी रीच, उसकी पहुंच से ज़्यादा ज़्यादा दूर है। रीच मीन्स क्या होता है, पहुंच। Going places summary in English. अब इसकी थोड़ी सी हम समरी देख लेते हैं, जितना आपको आइडिया और प्रैक्टिस करना है स्पीकिंग के लिए भी। The story revolves around the life of Sophie, a teenager who like others of her age is filled with fantasies and desires. तो यहाँ पे क्या है, सोफी के ऑल अराउंड क्या है, ये पूरी स्टोरी घूमती है। रिवॉल्व मीन्स होता है घूमना। टीनेजर, वो टीनेजर है और वो जो कि उसकी She is also filled with fantasies and desires, जैसा कि हमने ऊपर देख लिया है कि उसकी बहुत ज़्यादा डिज़ायर मीन्स होता है इच्छाएँ, उसकी बहुत सारी इच्छाएँ हैं। She comes from a poor financial background, उसका जो बैकग्राउंड है फैमिली का वो पुअर फाइनेंशियल बैकग्राउंड है, गरीब घर से आती है। But hopes for sophisticated in the future, लेकिन वो सोचती है कि सोफिस्टिकेटेड एक अच्छा खासा क्या है, मैं एक अच्छा खासा फ्यूचर बना लूँगी। Sophie dreams of owning a boutique, उसका अपना एक वो बुटीक, वो क्या करना चाहती है, वो ओन करना चाहती है एक, उस, वो चाहती है कि मेरा एक बुटीक हो। One day and being an actress. और जो सोफी है वो क्या बनना चाहती है, ध्यान से देखिए, वो आती है, वो बनना चाहती है एक्ट्रेस। वो कहाँ से आती है, पुअर बैकग्राउंड उसका है, पुअर फाइनेंशियल बैकग्राउंड है। And but her friend Jancy, Jancy जो है हमने देखा believes the both of them were earmarked to work for the biscuit factory, लेकिन वो जानती है कि हम लोगों को कहाँ वर्क करना पड़ेगा, बिस्किट फैक्ट्री में वर्क करना पड़ेगा। कौन जानती है, Jancy. Who is more realistic tries to make Sophie see reality but in vain. In vain का मतलब होता है व्यर्थ में, मीन्स जिसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो जो जेंसी है वो सोफी को बहुत ज़्यादा हेल्प, बहुत ज़्यादा फोर्स करती है रियलिटी को दिखाने के लिए, बट वो रियलिटी को क्या नहीं करती, एक्सेप्ट नहीं कर पाती है। Sophie lives in a small house with her parents and brothers Geoff and Derek. जो सोफी है वो अपने उसका उसके दो भाई हैं, Geoff and little Derek. Though she voices her feelings and desires, her parents ridicule, ridicule मतलब होता है मजाक बनाना, her because they unlike her are more mature and know the trust, truth of life. अब वो उसका मजाक बनाते हैं कि वो जानते हैं क्योंकि वो ज़्यादा मैच्योर हैं, वो जानते हैं कि सच्चाई क्या है लाइफ की। Sophie finds a sort of fascination for her elder brother Geoff, who is tall, strong, handsome and reserved. She envies his silence. यहाँ पे envy, envy का मतलब होता है किसी से आ, आ, एक तरह से जलना, ऑलराइट, हम बोलते हैं ना जलना, तो वो आ, उसके साइलेंस से क्या करती है, जलती है। And often wonders about his thoughts and areas of life that she doesn't know about. तो क्योंकि जो सोफी का ब्रदर है जियोफ, वो क्या है, टॉल, स्ट्रॉन्ग और हैंडसम है, लेकिन वो रिजर्व्ड है, मीन्स इंट्रोवर्ट है। रिजर्व्ड आप भी अपने आपस में बोल सकते हो कि he is a reserved guy और he is reserved, ये आपकी स्पीकिंग में भी काम आएगा। तो रिजर्व हो सकता है कोई, कोई इंट्रोवर्ट हो सकता है, कोई एक्सट्रोवर्ट हो सकता है। तो जब भी आप किसी चैप्टर को सुनते हो, पढ़ते हो, तो उससे कुछ वर्ड्स ऐसे निकलते हैं कि जो आप अपनी रियल लाइफ में भी यूज कर सकते हो। तो ये चैप्टर बहुत अच्छा है अगर आप किसी की पर्सनैलिटी के बारे में बात कर रहे हैं, अपने दोस्त की पर्सनैलिटी के बारे में बात कर रहे हैं कि इंट्रोवर्ट है, रियलिटी ऑफ लाइफ को जानता है, नहीं जानता है, मैच्योर है। तो अगर आप हर चैप्टर को इस तरह से बहुत ध्यान से पढ़ेंगे तो आपकी स्पीकिंग भी अच्छी हो जाएगी। तो हर चैप्टर से कुछ ना कुछ सीखते चलते हैं। तो जो सोफी है वो अपने भाई से ही जलती है वो, और वो चाहती है कि, या हम कहें कि वो चाहती है उन चीज़ों को जो वो अपने भाई में देखती है। The centre of the story is that Sophie fantasies about Danny Casey. तो जो डैनी कैसे है, एन आयरिश फुटबॉल प्लेयर, इसके बारे में वो सोचती है। And whom she had been had seen playing in innumerable matches. Innumerable means बहुत सारे, कई मैचेस उसने खेलते हुए देखा हुआ है। एक आयरिश फुटबॉलर है, उसके बारे में उसकी फैंटेसीज हैं। She makes up a story about how she met him in in the street and tells this to Geoff. Geoff को बताती है वो कि वो उससे मिली है, वो सिर्फ एक स्टोरी बनाती है। Geoff, who is more sensible than Sophie, does not really believe her, even if she wants to, and it seems an unlikely incident for Sophie to meet the prodigy in their street. So जो जियोफ है उस स्टोरी में बिलीव नहीं करता है कि सोफी जो उसे कहती है कि जो प्रोडिगी, प्रोडिगी का मतलब होता है किसी अपने फील्ड में बहुत अच्छा होना, alright. But when Sophie describes the meeting in detail he begins to hope that it could be true. लेकिन बाद में वो सोचता है कि uh, या वो ऐसी आशा करता है कि काश वो वाकई ये बात सच होती। She tells him that Danny has promised to meet her somewhere again. और वो कहती है कि डैनी जो है, फुटबॉलर जो है डैनी, आयरिश फुटबॉलर, उसने कहा है सोफी को कि वो दोबारा से उसे क्या करेगा, दोबारा उसे कहीं पर मिलेगा। Sophie gets to pull pulled into the story she made that herself begins to believe that it's true. और सोफी वो जो स्टोरी उसने खुद से बनाई होती है वो सोचती है, खुद ही ये मान्य मानना शुरू कर देती है कि ये सच्ची स्टोरी है। She waits for the Irish player but obviously he never arrives. और वो हमेशा उसके लिए क्या करती है, डैनी के लिए हमेशा क्या करती है, वेट करती है, बट वो कभी वहाँ नहीं पहुँचता है। अराइव मीन्स पहुँचना। Then she makes her way home wondering how her brother would be disappointed on knowing that Danny Casey never showed up. However, Sophie still fantasies about her hero unperturbed. So we go ahead. She makes her way to home. जब वो घर आ जाती है और अपने ब्रदर वुड बी डिसअपॉइंटेड, और वो जानती है कि उसका जो भाई है वो भी डिसअपॉइंटेड होगा इस बात से कि जो डैनी कैसे है वो वहाँ नहीं आया। The whole story is about unrealistic dreams and how he love to indulge in them, knowing all the while they they have little possibility to coming true. अब यहाँ पे क्या है, पूरी जो स्टोरी है वो अनरियलिस्टिक ड्रीम्स के लिए है। मीन्स जो सच्चे उनके कोई सपने नहीं हैं, बट वो फिर भी उन सपनों को देखते हैं। और पूरी स्टोरी इसी में है कि आ, उनकी एक लिटिल पॉसिबिलिटी, मीन्स ना के बराबर पॉसिबिलिटी है कि ये जो सपने अनरियलिस्टिक ड्रीम्स हैं वो सच्चे होंगे। The story seems to hint at dreaming within limit. और जो स्टोरी है वो ये कहती है, या हम कहें कि ये बताती है कि हमें जो ड्रीम सपने भी देखने होते हैं वो लिमिट में देखने होते हैं। वैसे बस ये स्टोरी ये बात कहती है, अदरवाइज़ हमें सपने सपनों की कोई लिमिट नहीं होती। आप जितना सपने देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं। And it's good to dream, but day dreaming is not good. Day dreaming किसी भी इंसान के लिए अगर हम कहें कि डे ड्रीमिंग क्या होती है, डे ड्रीमिंग का मतलब ये होता है कि बिना सर पैर के सपने। अगर हम सपने ऐसे होने चाहिए कि हम जिन सपनों को देखते हैं उनका एक धरातल होना चाहिए, एक रियलिटी भी उनमें होनी चाहिए और हम वो रास्ता भी हम उसे बना पाए वहाँ तक के लिए, ऐसे सपने होने चाहिए। Unless you are possibly ambitious, hard working, और हाँ, जब तक आप हार्ड वर्किंग नहीं हैं तब तक आपका सपना देखना क्या है, बेकार है। इसलिए हार्ड वर्किंग होना ज़रूरी है। And have loads of patience and perseverance, तो हमें परसेवरेंस भी होना चाहिए, धैर्य होना चाहिए हमारे अंदर, एंड पेशेंस हमारे अंदर होना चाहिए, धैर्य अच्छी तरीके से होना चाहिए हमारे अंदर, परसेवरेंस होना चाहिए कि हम उस काम को ले एक कॉन्टीन्यूस तरीके से उस चीज़ के पीछे काम कर पाए। Such dreams are best kept under lock. और जो आपका ड्रीम है वो हो इस तरह का, जो कि आप हार्ड वर्किंग हो, एम्बिशियस हो किसी चीज़ के लिए, और तो उनको अंडर लॉक रखना चाहिए, मीन्स हर किसी को नहीं बताना चाहिए। एंड की unless you you like the taste of bitter disappointment, और नहीं तो क्या होता है कि हमें एक डिसअपॉइंटमेंट, निराशा ही मिलती है अगर हम क्या नहीं है, हार्ड वर्किंग नहीं है। खाली अगर हम ड्रीम्स देखते हैं और उसके पीछे हम क्या नहीं करते, हार्ड वर्क नहीं कर रहे हैं, तो क्या होगा कि वो ड्रीम कभी आ, सच्चाई नहीं बनेगा, it will never come true. So hard working लोगों को ही ड्रीम देखने चाहिए। इस स्टोरी की ये कहानी है। So with this we end this chapter. आप लोगों का जो काम है वो ये है कि इसके जितने हमने टफ वर्ड्स देखे हैं, जो भी वर्ड्स हम हमने मार्क किए हैं उन्हें हमें लिखना है, इस समरी को लिखना है नोटबुक में और इसे प्रैक्टिस करना है स्पीकिंग के लिए। क्योंकि मेन चीज़ ये है कि जब आप इस चैप्टर को बोल पाएंगे तो आप पर्सनैलिटीज़ को अच्छे तरीके से डिफाइन कर पाएंगे। तो ये आपका होमवर्क है कि आप ये सारी चीज़ें अपनी नोट डाउन कीजिए।